नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली आपने कुछ न्यूज़ सुना होगा कि ईरान के अंदर किसी प्रकार का इलेक्शन चल रहा है। बेसिकली ये जो इलेक्शन है प्रेसिडेंट को चुनने के लिए है। तो सबसे पहले तो आपके मन में क्वेश्चन आना चाहिए कि क्या वहां पर कोई प्रेसिडेंट है, क्या किसी प्रकार का इलेक्शन होता है, इलेक्शन होता है तो किस प्रोसेस के तहत होता है, मतलब कि वहां पर जो पावर है, मेन पावर है, किसके पास रहती है, क्या वो प्रेसिडेंट के पास ही रहती है, क्या वहां पर कोई डेमोक्रेसी है? मेन क्वेश्चन ये है, क्योंकि ईरान के बारे में कोई बहुत ज्यादा हम डेमोक्रेसी के बारे में सुनते नहीं है, तो फिर किस हिसाब से ये इलेक्शन हो रहा है? तो इन सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो इसके बारे में सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए, इसके बारे में हम आगे बढ़ें उसके पहले जरूरी है आपके लिए इसके इसका जो बैकग्राउंड है वो समझना कि वहां पर जो करंट में अभी प्रोसेस है ना, जो जो इलेक्शंस होते हैं, जिसके पास जो पावर होती है, वो बेसिकली आपका 1979 से चलता आ रहा है। 1979 के पहले अगर आप देखोगे तो डायनेस्टी का रूल हुआ करता, जैसे मोनार्की वगैरह हो गया वैसा था। लेकिन उसके बाद एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशन हुआ था 1979 आते आते, और उसके बाद जो प्रेजेंट का प्रोसेस है वो आपको देखने को मिलेगा। और प्रेजेंट में अगर आप देखिए तो ईरान के अंदर जो सबसे बड़ा लीडर होता है, जिसके पास हम कह सकते हैं ना अल्टीमेट पावर होती है जिसके पास, वो होता है आपका सुप्रीम लीडर। सुप्रीम लीडर इस समय अक्सर आप सुनते होंगे इसका नाम अली खमाइनी, जो खमाइनी है वो इस समय सुप्रीम लीडर है। भले ही कोई इलेक्शन हो जाए, कुछ हो जाए, अल्टीमेट पावर इसी सुप्रीम लीडर के पास होती है। उसके बाद यहां पर जो प्रेसिडेंट है, प्रेजेंट में प्रेसिडेंट है हसन रूहानी, ये भी आप अक्सर सुनते होंगे। तो हसन रूहानी, मैं आपको बता दूं कि इस समय वो इलेक्शन में रन नहीं कर रहे हैं, क्योंकि वहां पर एक काउंसिल है, गार्डियन काउंसिल, मैं सब कुछ आपको बताऊंगा वीडियो में, आपको क्लियर हो जाएगा। तो वो गार्डियन काउंसिल ने मना कर दिया कि आप इलेक्शन में रन नहीं कर सकते। तो डेफिनेट सी बात है कोई नया प्रेसिडेंट ही बनने वाला है ईरान के अंदर। इसके अलावा यहां पर मैंने एक चीज हाईलाइट की है, दैट इज चीफ जस्टिस। वहां के जो जुडिशरी के हेड हैं, चीफ जस्टिस ऑफ ईरान आप कह सकते हो, उनका नाम है इब्राहिम राइसी। मैं इनका नाम स्पेशली इसलिए ले रहा हूं क्योंकि प्रेजेंट में जो इलेक्शन हो रहा है प्रेसिडेंट का, उसमें ये भी रन कर रहे हैं। और खास बात यह है कि ये काफी ज्यादा सपोर्टर बताए जाते हैं सुप्रीम लीडर के, मतलब कि जो अली खमाइनी है, सुप्रीम लीडर, अल्टीमेट हेड है जो ईरान के, उनके काफी ज्यादा करीबी बताए जाते हैं इब्राहिम राइसी, सपोर्टर बताए जाते हैं। तो इसकी वजह से ये वाला जो इलेक्शन है मोस्ट प्रोबेबली आप कह सकते हो कि इन्हीं के द्वारा जीता जाएगा। अब शाम आते आते कुछ रिजल्ट वगैरह आ जाएंगे, आपको पता चल जाएगा। मोस्ट प्रोबेबली इन्हीं का नाम बताया जा रहा है, इब्राहिम राइसी अगले राष्ट्रपति हो सकते हैं ईरान के। तो यहां पर क्वेश्चन है कि ये जो प्रेजेंट में कॉन्स्टिट्यूशन है, ये जो मैंने आपको बताया ना कि सुप्रीम लीडर होगा, प्रेसिडेंट होगा, ये किस बेसिस पर है, क्यों आया? 1979 के पहले अगर आप देखिए तो यहां पर डायनेस्टी रूल किया करती थी, that is Pahlavi dynasty. Pahlavi dynasty मैं आपको बता दूं कि 1953 के बाद अगर आप देखोगे तो इनके जो लीडर थे शाह महमूद रेजा पहलवी, ठीक है, ये क्या कर लिए थे, यूएस के साथ काफी ज्यादा करीब आ गए थे। यूएस के सपोर्ट की वजह से ये क्या कर रहे थे, ईरान के अंदर रूल कर रहे थे। भले ही वहां पर लोग खुश थे नहीं तो वो एक अलग चीज है, लेकिन क्योंकि यूएस का सपोर्ट था वो पूरी तरह से रूल कर रहे थे। लेकिन आपको पता ही है ये बहुत लंबे तक समय तक नहीं चल पाता है, अल्टीमेटली किसी प्रकार का रेवोल्यूशन आएगा, कुछ प्रॉब्लम आएगी। और इसी को देखते हुए 1979 आते आते एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशन आया जिसको कहा जाता है इस्लामिक रेवोल्यूशन या फिर ईरानियन रेवोल्यूशन भी इसको कहते हैं, और जिसकी वजह से ये जो डायनेस्टी था पहलवी डायनेस्टी, इसको हटा दिया गया और एक नई सरकार बन गई जिसको बोला गया इस्लामिक रिपब्लिक। अब रिपब्लिक का मतलब क्या होता है? रिपब्लिक का सिंपल अर्थ यूं समझो तो जो अल्टीमेट पावर है, जो सुप्रीम पावर है, वो लोगों के पास होनी चाहिए। मतलब लोग यहां पर इलेक्ट करेंगे कि उनका शासक कौन होगा, कौन उनको रूल करेगा। तो वहां पर इस्लामिक रिपब्लिक जो है वो यहां पर स्टैब्लिश कर दिया गया था और उसी के तहत यहां पर ये जो मैंने आपको बताया ना, ये जो सुप्रीम लीडर है, प्रेसिडेंट है, ये रूल तब से चलते आ रहा है। और जो रेवोल्यूशन हुआ था 1979 के जस्ट पहले, उसमें यहां पर एक लीडर थे रिवोल्ट के, मतलब जो रिवोल्ट किया जा रहा था उसमें से एक लीडर थे अयोतुल्ला रोहाला खमाइनी। अब ध्यान रखिएगा, अभी जो प्रेजेंट में सुप्रीम लीडर है इनका भी नाम कुछ वैसा ही लग रहा होगा, लेकिन ही is Ali Khamenei, जो उस समय उस समय बने थे आपके अयोतुल्ला रोहाला खमाइनी, वो पहले थे। उसके बाद सेकंड अभी जो है वो रूल कर रहे हैं यहां पर। तो अभी तक दो सुप्रीम लीडर हैं 1979 के बाद से ईरान के अंदर। अब हम आते हैं कि यहां हो क्या रहा है। देखो, कल फ्राइडे को ही वोटिंग वगैरह हुआ है ईरान के के द्वारा, वहां पर प्रेसिडेंट चुना चुना जाना है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है ईरान के लिए, स्पेशली बिकॉज आपको पता होगा ईरान और बाकी के जो विश्व के कंट्रीज हैं, स्पेशली वेस्टर्न कंट्रीज, उनके बीच में काफी मतभेद देखने को मिला। स्पेशली न्यूक्लियर डील वगैरह कैंसिल हो गया था, सैंक्शंस लग गया था। तो यहां पर जो भी प्रेसिडेंट चुना जाएगा वो डायरेक्टली इंटरैक्ट करेगा विश्व के साथ। और आपको पता ही है भारत के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सैंक्शंस वगैरह हटेंगे तो जो ऑयल वगैरह हो गया, काफी चीज हम इंपोर्ट करा सकते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट इलेक्शन ये बताया जा रहा है। तो क्वेश्चन यह है कि यहां पर इस इलेक्शन में कौन रन कर रहा है। देखिए, मैंने आपको बता ही दिया स्टार्टिंग में, जो एक जुडिशरी के चीफ हैं और बहुत ही हार्ड लाइनर बताए जाते हैं, कट्टरपंथी जो कहते हैं ना, इब्राहिम राइसी, वो बहुत फ्रंट रनर बताए जा रहे हैं क्योंकि करीबी हैं ये सुप्रीम लीडर के, और जो भी उनका आशीर्वाद होता है, कहते हैं ना वो सुप्रीम लीडर का आशीर्वाद है तो यही जीतेगा। तो यहां पर यही ऑलमोस्ट जीतने वाले हैं। उसके बाद और भी कई लोग हैं, ये आप नाम देख सकते हो, यहां पर आप पिक्चर भी देख सकते हो। मेनली चार कंटेंडर बताए जा रहे हैं, और जो राइट साइड में ये वाले जो है ना, यही है राइसी, जो जुडिशरी के चीफ हैं इस समय। लेकिन एक और भी क्वेश्चन आता है कि कौन रन नहीं कर रहा है। देखिए यहां पर जो हसन रोहानी है, प्रेजेंट में लीडर हैं, प्रेसिडेंट हैं ईरान के, उनको यहां पर मौका नहीं दिया गया है। बेसिकली क्या होता है, यहां पर जो गार्डियन काउंसिल है, मैं आगे आपको बताऊंगा गार्डियन काउंसिल वगैरह क्या है, उसके पास बहुत पावर होती है। वो डिसाइड करता है कि कौन सा कैंडिडेट चुनाव लड़ेगा, कौन सा नहीं लड़ेगा। इसके अलावा जो वुमेन वगैरह हैं उनको भी बार्ड कर दिया गया। मतलब आप कह सकते हो कि जो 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 सुप्रीम लीडर के खिलाफ था, 2009 में भी कुछ इस प्रकार का अलग अलग मूवमेंट चला था ईरान के अंदर, तो जो भी खिलाफ है ना सुप्रीम लीडर के, उसको यहाँ पर इलेक्शंस में उतारा ही नहीं जाता है, उसको अलाउ ही नहीं किया जाता है। तो जब अलाउ ही नहीं करोगे तो आप किस प्रकार की democracy, I am just like asking you, आप समझ सकते हैं। तो यहां पर गार्डियन काउंसिल के पास काफी ज्यादा पावर होती है। अब देखिए ये जो पूरा इलेक्शन है इतना ज्यादा सिग्निफिकेंस क्यों है, इसके कुछ रीजंस है, मैं आपको जल्दी से बता देता हूं। एक तो यह है कि जो भी प्रेसिडेंट होगा वो डोमेस्टिक में जो पॉलिसीज हैं, क्योंकि ईरान में ऑलरेडी काफी ज्यादा प्रॉब्लम से गुजर रहा है वहां पर अनएम्प्लॉयमेंट, इकोनॉमी को लेकर, तो डोमेस्टिक पॉलिसी को सेट करेगा वो। और कोशिश की जाएगी कि डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा जो न्यूक्लियर डील हुआ था ईरान और कई सारे देशों के बीच में, उसको वापस से रिवाइव किया जाए, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। इसके अलावा यहाँ पर जो भी इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स की वजह से नेशन वाइड प्रोटेस्ट देखने को मिले हैं, दो बार प्रोटेस्ट हुआ है, जो हसन रोहानी है उनके दौरान दो बार काफी बड़े प्रोटेस्ट देखने को मिले हैं ईरान के अंदर, तो इस तरह की चीजें वापस ना हो ये कोशिश की जाएगी। इसके अलावा कोरोना वायरस पैंडेमिक की वजह से वापस से बहुत सारे नए केसेस आ गए थे, उसको रोकना है। यहाँ पर जो वाइडर वर्ल्ड है ओवरऑल विश्व के साथ इंटरेक्शन करना है, वो भी ये करने वाले हैं। लेकिन आपको याद रखना है अल्टीमेट जो पावर है वो सुप्रीम लीडर के पास होती है। तो मैं बार बार ये सुप्रीम लीडर की बात तो कर रहा हूं, लेकिन है कौन ये सुप्रीम लीडर, मतलब कि किस प्रकार का स्ट्रक्चर है ईरान के अंदर, वो अब हम थोड़ा जानेंगे। देखिए 1979 मैंने आपको बताया इस्लामिक रेवोल्यूशन हुआ, उसके बाद ये पूरा कॉम्प्लेक्स पावर शेयरिंग जो है सरकार के बीच में बन गया था आपका। और जैसा कि मैं आपको बता रहा हूं सुप्रीम लीडर के पास सब कुछ पावर होती है। इनफैक्ट वहां पर जो कमांडर इन चीफ है मिलिट्री का, एक बहुत ही पावरफुल रिवोल्यूशनरी गार्ड है, जैसे हमारे पैरामिलिट्री फोर्सेज होते हैं उसी प्रकार से इन सबके भी हेड जो हैं कमांडर इन चीफ, वो भी सुप्रीम लीडर ही होते हैं। अल्टीमेट यहां पर जो भी डिसीजन लेना है उनके द्वारा लिया जाएगा। अब क्वेश्चन ये आता है कि सुप्रीम लीडर बनता कैसे है, कोई सुप्रीम लीडर कैसे चुना जाता है। देखिए अभी तक सिर्फ दो ही चुने गए हैं, मैंने आपको बताया। तो यहां पर क्या होता है कि 88 मेंबर की एक और बॉडी होती है जिसका नाम है असेंबली ऑफ एक्सपर्ट्स, ठीक है। असेंबली ऑफ एक्सपर्ट्स होता है 88 मेंबर्स की बॉडी। ये भी एक आप नाम के लिए कह लो, वोटर्स के द्वारा ही एक तरह से बोला तो जाता है, चुना जाता है, लेकिन अल्टीमेटली नाम के लिए होते हैं, वो भी पूरी तरह से सपोर्टर ही होते हैं जो है आपके सुप्रीम लीडर के, यस सर यस सर, इस टाइप की चीजें होती हैं। तो 88 मेंबर की बॉडी है वो यहां पर इलेक्ट करती है और रिमूव भी कर सकती है, उसके पास पावर है कि सुप्रीम लीडर को वो हटा दे, लेकिन आज तक कभी हुआ नहीं है, जैसा मैंने आपको बताया 1979 के बाद से। और इस समय क्या है कि जो खमाइनी है वो 82 इयर्स के हो गए हैं और कई सारे एक्सपर्ट्स के द्वारा बोला जा रहा है कि हो सकता है कि ये आखिरी इलेक्शंस उनके द्वारा देखा जा रहा है। और कोशिश ये भी की जा रही है कि उनके जो करीबी हैं खमाइनी के, उसी को अगला सुप्रीम लीडर जो है यहां पर बनाया जाए। तो ओवरऑल मैं अगर आपको बताऊं तो ये बहुत ही अच्छा पिक्चर है, यहां पर आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। जैसा कि मैं आपको बता रहा था सुप्रीम लीडर के पास सारी पावर, आर्म्ड फोर्सेज, कई सारी चीजें आप कह दो, हेड ऑफ द जुडिशरी कौन होगा, मीडिया कैसे कंट्रोल होगी, सब कुछ सुप्रीम लीडर यहां पर कंट्रोल करते हैं। उसके बाद ये जो गार्डियन काउंसिल है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए गार्डियन काउंसिल मैंने आपको बताया कि यही चुनता है कि कौन इलेक्शन लड़ेगा नहीं लड़ेगा, और गार्डियन काउंसिल के अंदर 12 मेंबर्स होते हैं। अब ये 12 मेंबर्स कैसे चुने जाते हैं, ध्यान से सुनिएगा। 12 मेंबर्स में से जो 6 मेंबर्स हैं वो डायरेक्टली सुप्रीम लीडर इसको चुनते हैं, ठीक है, 6 मेंबर्स। और बाकी के जो 6 मेंबर्स हैं वो यहां पर एक तरह से नॉमिनेट होता है, जो चीफ जस्टिस मैंने आपको बताया ना वहां पर जो इस समय इलेक्शन लड़ कर, लीड कर रहे हैं, तो 6 मेंबर्स उनके द्वारा नॉमिनेट होता है, पार्लियामेंट वगैरह फिर यहां पर नाम भेज देती है। लेकिन मैं आपको यह भी बता दूं कि जो चीफ जस्टिस हैं Chief justice head of judiciary वो कौन चुनता है? वो भी आपके खमाइनी चुनते हैं। तो आप जस्ट इमेजिन कर सकते हो, जो छह मेंबर तो यहाँ पर हमारे खमाइनी चुनते ही हैं सुप्रीम लीडर, इसके अलावा चीफ जस्टिस को भी वही चुनते हैं और चीफ जस्टिस बाकी के छह मेंबर्स को नॉमिनेट करते हैं। तो अल्टीमेट बारह मेंबर्स कौन चुनता है? आप कह सकते हो कि यहाँ पर सुप्रीम लीडर ही चुनता है। मतलब सब कुछ सुप्रीम अल्टीमेटली ले देके आपका सुप्रीम लीडर के पास ही आएगा। उसके बाद प्रेसिडेंट, जहां पर जो चुनाव हो रहा है वो चुना जाता है, और ये ऑब्वियस सी बात है वोटर्स के द्वारा चुने जाते हैं, लेकिन अगेन वहां पर भी बहुत इल्जाम लगता है कि वोटिंग जो भी खमाइनी चाहते हैं, सुप्रीम लीडर चाहते हैं, उसी के हिसाब से टिल्ट कर दिया जाता है। तो प्रेसिडेंट वोटर्स के द्वारा, और यहाँ पर कैबिनेट वगैरह होता है, वो एक अलग चीज़ है, उतना जानने का नहीं है। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो असेंबली ऑफ एक्सपर्ट्स, ये अठासी मेंबर्स का मैंने आपको बताया ना, यस सर यस सर वाले, ये खमाइनी को जो है यहाँ पर चुनते हैं, रिमूव करने का पास भी पावर होता है इनके पास। तो ये पूरा स्ट्रक्चर है दोस्तों। आई होप कि अब सब कुछ आपको क्लियर हो गया होगा। लेकिन लास्ट में एक क्वेश्चन आता है, इज ईरान अ डेमोक्रेसी? क्या आप इसको डेमोक्रेसी कह सकते हो? देखो डेमोक्रेसी कहने का तो क्या, कहने को तो कुछ भी कह दो, बहुत सारे ऐसे देश हैं। कल ही मैंने वीडियो बनाया था कोरिया, नॉर्थ कोरिया के ऊपर, उसका भी नाम है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक। तो सिर्फ कह देने से नहीं होता। यहां पर एक अगर मैं एक प्रकार से अगर आप यहां पर देखो तो डेमोक्रेसी हो सकता है, अगर ये प्योर डेमोक्रेसी है, कोई भी परफेक्ट डेमोक्रेसी नहीं होती है, अलग अलग देशों के अलग अलग सिचुएशंस होते हैं। तो यहां पर ईरान के अंदर आप कह सकते हो थोड़ा बहुत आपको इलेक्शंस वगैरह के माध्यम से डेमोक्रेसी देखने को मिलती है, आ, कुछ प्रोसेस वगैरह जो स्टेट में डोमेस्टिक कारण वगैरह है उसको रूल किया जाता है, लेकिन जैसा मैंने बताया अल्टीमेट पावर यहां पर सुप्रीम लीडर के पास ही होती है, ये आपको ध्यान रखना है। और स्पेशली आपको अभी का कॉन्टेक्स्ट अगर आप देखो तो गार्डियन काउंसिल के द्वारा कई सारे लोगों को हटा दिया गया, इलेक्शंस नहीं लड़ने दिया गया। इनफैक्ट जो रूहानी चाहते थे अपने मेंबर्स को इलेक्शंस में उतारना, वो भी अलाउ नहीं किया गया। तो यहां पर भी क्या होता है कि जो भी सुप्रीम लीडर चाहते हैं, गार्डियन काउंसिल चाहता है अल्टीमेटली वो वही डिसाइड होता है। तो यहां पर एग्जांपल क्या हुआ, अगर सपोज मैं कहता हूं दस लोगों में से अगर आपको चुनना है किसी को, तब तो आप चुन लोगे इसमें से अच्छा कौन है, आप चूज कर सकते हो। लेकिन दस में से अगर कोई दो काफी ज्यादा बदमाश है, गुंडा है, और मैं आपको कहूं नहीं आपको सिर्फ दो में ही चुनना है, तो अल्टीमेटली क्या ये डेमोक्रेसी होगी? आप ये इस आंसर कर सकते हो इस चीज का। तो वो एक्चुअल में डेमोक्रेसी नहीं हुआ, राइट। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि भारत में भी कोई बहुत प्योर परफेक्ट डेमोक्रेसी है, भारत में भी बहुत सारे सुधार हैं, लेकिन स्टिल अच्छा है। इसके अलावा जो सबसे बेस्ट एग्जांपल दिया जाता है डेमोक्रेसी का, अगेन यूएसए का दिया जाता है, लेकिन उसका भी हमने एग्जांपल देखा किस तरह से जनवरी में कैपिटल हिल्स वगैरह पर कितना ज्यादा हिंसा वगैरह देखने को मिली थी लास्ट इलेक्शंस में। तो कोई परफेक्ट डेमोक्रेसी नहीं, नहीं होता, लेकिन स्टिल हाँ ईरान अभी काफी ज्यादा पीछे आप कह सकते हो डेमोक्रेसी के मामले में, थोड़ा बहुत तो ऊपर से है वो दिखाने की कोशिश की जाती है, क्योंकि काफी सारे लोगों के द्वारा बोला गया है कि इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स होने चाहिए इलेक्शंस को देखने वगैरह के लिए, वो भी अलाउ नहीं किया जाता ईरान के द्वारा। तो ये पूरा वीडियो था दोस्तों प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन चल रहा है ईरान के अंदर। आई होप कि सब कुछ क्लैरिटी अब आपको आ गया होगा, जो भी जीते हारे वो एक अलग चीज है, लेकिन यहां पर ईरान के बारे में आपको पता चल गया होगा। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए लेकर आया हूं।
Which of the following best characterises Iran. अब आप क्या मुझे बता सकते हो कि ईरान को सबसे बेस्ट इन चार ऑप्शंस में से क्या कैरेक्टराइज करता है? और इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए, अलग अलग सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो आ सकते हैं। और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं यूपीएससी, स्टेट पीसीएस, तो डेफिनेटली आपको हमारा ऐप डाउनलोड करना चाहिए। वेबसाइट विजिट करिए, बहुत ही अफोर्डेबल रेट्स पर आपको कोर्सेज मिल जाएंगे। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.